काशी में श्री कृष्ण जन्माष्टमी में धूमधाम से मनाई गई। काशी हिंदू विश्वविद्यालय की छात्राएँ कान्हा के रंग में रंगी नजर आईं। छात्राओं ने श्री कृष्ण के जीवन पर आधारित विभिन्न लीलाओं को इन बालाओं ने बड़ी खूबसूरती और उत्साह से प्रदर्शित किया है।
जन्माष्टमी के दिन बीएचयू में परंपरा रही है कि छात्रावासों में झांकी सजाई जाती है, जहां पर भगवान श्री कृष्ण के अलग-अलग लीलाओं को वहीं पर रहने वाले जो छात्राएं हैं, छात्र हैं, वो प्रदर्शित करते हैं। तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से अलग-अलग जो लीलाओं का जो मंचन है वो वाराणसी के जो त्रिवेणी छात्रावास है बीएचयू में, वहाँ पर इसे इसका मंचन किया गया है, जहां पर किस तरीके से भगवान कृष्ण जो है माखन चुराते थे उसका दृश्य जो है दर्शाया गया है। अलग-अलग जो लीलाएं हैं उसे यहाँ पर वर्णित किया गया है। साल में एक ही बार ऐसा मौका होता है जब बीएचयू के छात्रावासों में इस तरीके की झांकियां जो है वो लगाई जाती है और इस तरीके की झांकी के लिए जो तैयारी है वो काफ़ी पहले से ही की जाती है और हर साल जो छात्राएं हैं वो इन झांकियों को लगाती है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरीके से अलग-अलग झांकियों का यहाँ पर जो प्रदर्शन है वो यहाँ पर किया गया है। बात कर लेते हैं छात्राओं से, किस तरह की तैयारी रहती है और कितना उत्साह रहता है इस जन्माष्टमी को लेकर के।
बहुत ज़्यादा रहता है। फिलहाल मेरा नाम आर्या पांडे है, मैं साहित्य विभाग की स्टूडेंट हूँ, संस्कृत विद्या धर्म विज्ञान संकाय, आचार्य द्वितीय वर्ष है मेरा। आ, कृष्ण जन्माष्टमी एक अत्यंत ही सुखद का अनुभव कराता है। जैसे यहाँ बाल गोपाल के जन्म से पहले झांकियाँ निकाली जाती हैं, तरह तरह के फैकल्टी से, मतलब तरह तरह के हॉस्टल से झांकियाँ निकाली जाती हैं और ये दृश्य दिखाया जाता है कि मतलब बच्चे बच्चियाँ जो हैं वो कभी महिलाओं का तो कभी पुरुषों का भी रोल निभा सकती हैं। ये एक तरह से महिला सशक्तिकरण का भी उपदेश देता है।
सशक्तिकरण का जो उदाहरण है वो भी दिखाई देता है। कितना ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है, कितना उत्साह रहता है जन्माष्टमी को लेकर के? साल में एक बार ऐसा मौका आता है जब आप लोग झांकी निकालती हैं।
तैयारी तो काफ़ी दिनों से चल रही है और यही।
किस ईयर की छात्रा हैं आप?
मेरा नाम निकिता सिंह है और मैं एमकॉम सेकेंड ईयर की छात्रा हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ त्रिवेणी संकुल गर्ल्स हॉस्टल है सारे, और यहाँ पर सारी लड़कियाँ ही, चाहे वो कृष्ण का पार्ट हो, अर्जुन का हो या कोई भी पार्ट हो, सारी लड़कियाँ ही अपनी तैयारी भी करती हैं और बनती भी हैं। तो जिससे हम यही कह सकते हैं कि नारी को आत्मनिर्भर होना ज़रूरी है और हमें ज़्यादा ज़रूरत है नहीं किसी।
तो आप तस्वीरों में देख सकते हैं भगवान कृष्ण जब सारथी बने थे अर्जुन का, तो वो दृश्य जो है वो यहाँ पर दिखाया गया है झांकी के माध्यम से। यानी कि पूरा का पूरा जो हॉस्टल है वो जन्माष्टमी के रंग में रंगा हुआ नजर आता है। वीडियो जर्नलिस्ट शिवम मिश्रा के साथ सुशांत मुखर्जी, न्यूज स्टेट, वाराणसी।
और Ayodhya में श्री कृष्ण जन्माष्टमी धूमधाम से मनाई गई। रामनगरी में कान्हा के भक्तों ने भव्य तरीके से जन्माष्टमी मनाई। न्यूज स्टेट संवाददाता आलोक पांडे की रिपोर्ट देखिए।
Ayodhya मतलब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की नगरी, Ayodhya मतलब सनातन का केंद्र, Ayodhya मतलब रामलला मंदिर के दर्शन, Ayodhya मतलब देश दुनिया के राम भक्तों का ये संगम नगरी है। यहाँ पर Ayodhya धर्म ही भगवान राम के मर्यादा पुरुषोत्तम को उनको मान करके यहाँ दर्शन करने आते हैं और दर्शन भी ऐसा कि दुनिया के देश के अलग-अलग राज्यों के लोग यहाँ पहुँचते हैं। और जन्माष्टमी जहाँ मथुरा और वृंदावन का है तो भगवान राम यहाँ पे कण-कण में हैं, मंदिरों में हैं। और सबसे बड़ी बात है कि भगवान राम और भगवान कृष्ण में कोई भेद नहीं है। यहाँ पर कृष्ण भगवान के मंदिर से कहीं ज़्यादा भगवान राम के, जानकी के और लक्ष्मण के हैं, लेकिन सब जगह भगवान कृष्ण के जन्माष्टमी पर आरती होती है, रात भर मंदिर खुले रहते हैं और उनके लिए भक्ति का गान होता है, स्तुति होती है। आचार्य गोपाल झा जी हैं, कुछ आप कह रहे थे कि कुछ भगवान को लेकर के कृष्ण भगवान को सुनाते हैं।
समस्त भक्तजनों के समीप। हो तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, हो तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, हो बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे, हो बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे। भक्त कहता है भगवान से, हो तेरे बाल बड़े घुंघराले, ज्यों बादल कारे कारे, प्रभु तेरे बाल बड़े घुंघराले, ज्यों बादल कारे कारे, तेरी कुंडल की चमकनिया पे, हो तेरी कुंडल की चमकनिया पे, बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे। हो तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे। हो तेरे नयन बड़े कजरारे, लगते हैं प्यारे प्यारे, प्रभु तेरे नयन बड़े कजरारे, लगते हैं प्यारे प्यारे, तेरी तिरछी सी चितवनिया पे, तेरी तिरछी सी चितवनिया पे, बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे। हो तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे। बोल भक्तवत्सल भगवान की जय।
भक्त कहता है भगवान से कि प्रभु आप कौन हो और मैं कौन हूँ, जरा सुन लो। तो भक्त कहता है, तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा, हो तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा, तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा, सबकी बिगड़ी बनाना तेरा काम है, सबकी बिगड़ी बनाना तेरा काम है, तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा, तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा, छोड़ दी अपनी कश्ती तेरे नाम पर, छोड़ दी अपनी कश्ती तेरे नाम पर, अब किनारे लगाना तेरा काम है, अब किनारे लगाना तेरा काम है, तू है मोहन मेरा मैं दीवाना तेरा। भक्त कहता है भगवान से, हो तेरे बाल बड़े घुंघराले ज्यों बादल कारे कारे, प्रभु तेरे बाल बड़े घुंघराले ज्यों बादल कारे कारे, तेरी कुंडल की चमकनिया पे, हो तेरी कुंडल की चमकनिया पे बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे, हो तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे, तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे बलिहार सांवरे, बलिहार सांवरे।
हम आपको यही बता रहे हैं कि Ayodhya की इस नगरी से, इस पावन नगरी से हम भगवान राम के दर्शन करा रहे हैं, भगवान राम के मंदिरों में जा रहे हैं। वहाँ रोशनी है, वहाँ पर भक्त हैं, श्रद्धा है और भगवान श्री कृष्ण के लिए भक्ति है। वीडियो जर्नलिस्ट समीर के साथ Alok Pandey, news state, Ayodhya.
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।